आज बाबू बीर्पुमर्शिंग का विजयत सो दिवस हमारा समाज मना रहा है और हम लोग सभी भारतिय समाज के लोग इस बात के लिए गवरवानमित हैं कि 80 वर्ष की उमर में उन्होंने अंग्रेजों से लोहा लिया और अपने रियासत को अंग्रेजों से मुक्त कराया उनसे हम सभी को प्रेड़ना लेनी चाहिए समाज के सभी समुदाय सभी बर्ग के लोगों को एक साथ लेकर लगभग 1200 लोगों का एक खौज उन्होंने बनाया और विहार, उप्तरप्रदेश हर जगह उन्होंने अंग्रेजों से लड़ाई या लड़ी और अंतता अपने रियासत जग्दीश पूर को अंग्रेजों से मुक्त कराया ऐसे महापुरुष उनकी खासियत सायद इतिहास के दुसरे महापुरुषों से वलग इसलिए है कि नफरत उनकी अंग्रेजों के साथ ऐसी थी कि जब अंग्रेजों की गोली उन्हें लगी उन्होंने अपना हाथ काट करते इस आउसर पर हम उनके लिए यही कहेंगे लेकिन वो दुवारा होने सका तुफान में तस्ती डुबती गई अंदाद किसी ने कुछ भी नकी अल्लाह विठा मल्लाह विठा तस्ती का सहारा होने सका तुम जितने छुपे रूपोश हुए इतनी ही मुहबबत बलती गई उनने तो किनारा कर ही लिया, हमसे तो किनारा होने शक्राइब आज उस मापुरूश से हम लोग किनारा नहीं ले सकते, वो हमारे दिलों में है और हमेशा भारतिया इतिहास में अमर रहे हैं. और भी ऐसी तरह तरह की न्यूज को देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और बैल आइकन जरू क्लिक करें से हमारे आने वाली न्यूज की नोडिफिकरजन आप लोग को सबसे पहले मिलें